तो इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं कि मई के महिने में EV sales के trends कैसे रहें कौन सी companies ने अच्छा perform किया कौन सी company पीछे चलेगी और कौन से vehicles ने अच्छा perform किया यह सारी information हम लोग जान लेंगे उससे पहले में आप से एक request है कि प्लीज आप चैनल को subscribe कीजिए प्लीज से हम मोटिवेशन मिलेगा आज भी 99% जो लोग है वो बिना subscribe के हुए वीडियो देख रहे हैं तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं कि overall EV का एक total sales कैसे रहा है तो मई के महिने में 66,000 units sold हुए उसके बाद April में जो कि 73,000 हो चुके थे इससे यह कम है मई के महिने में लेकिन हम लोग लोग लास्ट यह comparison करें तो उसमें तो 3300 units से लुए थे तो मई के महिने में और एप्रिल के महिने में हमने थोड़ा सा decline देखा है अब हम लोग देखते है category wise कैसे sense हुआ है तो इसमें आप देखोंगे तो इलेक्रिक टू इलोस डेफिनेटली 59% से लुए है लेक्टिव थ्री विएरस 31.15% इलेक्रिक कार 5% और एलेक्रिक ट्री विलर जो है वो कारगो में 3.8% से लुए है तो इलेक्रिक बस 0.24% तो इसमें हम लोग देख रहे है कि टू विलर और त्री विलर को गवर्मेंट के दर्व से भी सबसीडी है प्रमोशन है इसलिए इस सेग्में हम लोग ज्यादा सेल देख पाते हैं अब देखते हैं कौन से राज्य थे जोने बहुत अच्छा जिनमें बहुत अच्छा इले इवी सेल्स हुआ है तो उसमे हम देखना पड़ेगा देली में इतना कम क्यूं है बिहार में पाच परसंट है उसके बाद हम लोग आगे चलते हैं तो बाकि जो स्टेट्स है आसाम में 5 परसंट तो जो हिमालेयन स्टेट्स है और नौर्थ इस्टन स्टेट्स है उनमें अभी भी इवी का कवरेज होना बाकी है तो कंपनीज में इसके तरफ दरूर ध्यान देना चाहिए कि टॉप सिटी जा फिर मेट्रों सिटी को छोड़के भी कुछ और सिटी जो है वहां पे भी इवी म सब्सक्राइब तो आगे चलके हम लोग देखते हैं तो अब हम बात करते हैं कि जो सबसे बड़ा जो सेग्मेंट है वह एलेक्रिक टूइलर्स का तो टूइलर्स में कैसे परफार्म किया है और और जो सेल्स हुए वो कितने हुए तो एलेक्टिक टूलर्स के तक्रीबन 39,000 यूनिट्स भी के मई के महिने में जो कि अबसलिक अपरिल के महिने से 10,000 यूनिट्स कम भी के महिने में और लास्ट यहर हम लोग कंपर करेंगे तो एक हजार 26 यूनिट्स भी पाये थे मई 2021 में तकरीबन 40 गुना ज्यादा इंप्रूमेंट हुआ है तो आगे चलके हम बड़ी बड़ी कंपनीज है जिस इलेक्टिक टूइलर मार्केट में उनके पोजिशन कैसे रही है उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं तो नंबर बन पोजिशन पर है ओकी नावा लास्ट टाइम जो है वो नंबर थ्री पोजिशन पर दीजिस बार वो सब्सक्राइब के जो लास्ट मंट टॉप पोजिशन पर इस मैंने में इसके नाइन थावदन वन फिफ्टी यूनिट्स जो है वो बिक पाया है और तो अगर ओला एस वन को लेके आता है तो डिफिनिट्ली मुझा लगता है सेल्स बढ़ेंगे और अगर फास्ट करता तो इनके सेल्स में इंप्रूमेंट देखे जाएगी अब तीस नंबर पर आते हैं तो इसमें है एंपेर का पाचार नौर सब्सक्राइब सेग्मेंट में जो है वो सेल करते तो डेफिनिट्ली उस सेग्मेंट में बहुत सारे लोग है जो स्कूटर के साथ एक्समेंट करना चा आ चुका है एथर तो एथर के 3,300 यूनिट जो है हर मन्त या फिर में के महिने में बिके हुए है डेफिनिट्ली इनके दो प्रोड़क्ट से एथर 450 प्लस और 450 एक्स और काफी अच्छी कंपनी कर लिए बर डेफिनिट्ली इनका जो लिमिटेड स्पेस है 30-40 सिटीज में ही यह सर्विस देती है अगर यह लोग इंप्रूव करेंगे तो डेफिनिटली अभी इन्होंने फंड भी रेस किया है बहुत अच्छा तो काफी कंपनी जो आगे बढ़ सकती है इससे हमें एक पता चलता है ना कि टॉप फाइव में दो तीन कंपनी तैसी जो प्रिमियम सेग स्कूटर्स देते हैं और काफी अफॉर्डेबल है सर्विस नेटवर्क बढ़ा है ब्रांड नेम ज्यादा अच्छा है अगर मुझे लगता है ही रो इलेक्ट्रिक और क्वालिटी इंप्रूव करें तो काफी आगे जा सकता है नंबर छे पे बजाज बजस एक ही स्कूटर स्कूटर बेचता है बजस चेतक एलेक्ट्रिक जो की प्रिम्यम सेग्मेंट में जाता है उनका तक्रीबन कॉस्ट है देड़ लाग से आगे चलके स्कूटर की जो बिल्ड कॉलिटी है वह काफी अच्छे यूटिलिटी वैल्यो अच्छा है लेकिन फीचर जो है वह कम है आ थोड़ा सा नई कंपनी से डरते हैं वो टीवेस और बजाज की उपर जाना पसंद करते हैं तो कंपनी इसमें थोड़ा वेरेशन लाना चाहिए अगर कंपनी आती है तो यह काफी अच्छा ब्रो कर सकते हैं सात्वे नंबर पर आती है रिवोल्ट योड़ के 15 स्कूटर ले लेकिन इवाइक सेग्मेंट में जो है वो डेफिनिटल अभी जो रुजान लोगों का वो बढ़ रहा है तो आगे चलके हम लोग बात करते हैं प्योर इवी के बारे में तो प्योर इवी आठ्वे नंबर पर है 14 सो इनिट कंपनी ने बेचे लगबग यह भी कंपनी जो है एक अच्छा ब्रैंड ने में अच्छा सर्विस नेटवर्क है और यह भी आपको अफाउडबल स्कूटर जो है वो देदेती है बहुत तारे कस्टमर है जो एक लाग से नीचे जिनका बजट है वो इस स्कूटर के ऊपर चले जाते हैं और काफी अच्छे डिसेंट फीचर आपको इसमी मिल जाते हैं अब हम लोग देखते हैं नवय नंबर पे है जितंदर एवी जो की साथ स्वेर पेज के इस नंबर पर है अब उसके आगे हम लोग देखते हैं तो दस्वे नंबर पर जो है वह है टीविस चेसों इनुट्स रिप्विके है मही के महने में टेंथ पुजिशन पर है यह अभी नए वह इन्हों ने लॉंच किया तो देखते हैं अगले मेंने में शायद इनका पुजिशन जो है वो ऊपर चला जाए तो हम लोग कार के बारे में बात करते हैं तो इभी कार सेक्मिन में नंबर वन पर है टाटा इलेक्रिक जिनके पास दो वेइकल से टाटा टिगोर टाटा नेक्स और टाटा नेक्स वी मैक्स और सबसे बड़ी है 60% मार्केट शेर देवरी मंथ मंपनी बेच रहे हैं मही के महिने में इनका तीन हाट इन से उनिट का सेल हो चुका है तो डेफिन लिए जो है वह फर्स्ट मूवर का एडवांटेग्स जहां पर मिल रहा है नंबर फूप है एमजी की जड़े सीवी यह प्रिमियम सेग्मेंट में है तकरीवन 2829 लाग सी यह कार वह स्टार्ट होती है और 250 इनके भी बिके हैं तो डेफिनिटली थ्री फिगर नंबर है और क पर्श करते हैं उस सेग्मेंट में तो यही था और यहीं तो यहीं था और वहारा इस महिने का या फिर लास्ट मंद का जो सहल है उसके बारे में तो डेफिनिटली हम लोग यसी वीडियो बनाते रहेंगे आपके लिए तो प्लीज चैनल को सब्क्राइब कीजिए लाइक की किजिए तो थैंक यू पर वाचिंग इस वीडियो गाइस थैंक यू बाइबाए